Hello everyone, welcome to my YouTube channel English Literature Zone. आज के वीडियो में हम लोग TMBU university वालों के लिए पार्ट थर्ड पेपर फाइव जिनका कि सेशन 2021 से 24 है ना, उनका पेपर फाइव का इंपॉर्टेंट explanation या फिर explain with reference to the context वो डिस्कस करने वाले हैं। पार्ट थर्ड का अगर सजेशन की बात करें तो सजेशन हम छः मंथ पहले अपलोड कर चुके थे अपने चैनल पे और लगभग सेवेंटी एटी परसेंट सिलेबस भी कवर अप करवा चुके हैं। तो इस वाले वीडियो में ना हम पेपर फाइव का इंपॉर्टेंट explanation का आंसर दिए हुए हैं, जो कि हम सजेशन में बताए थे कि पेपर फाइव से टोटल आठ नौ इंपॉर्टेंट explanation बताए हुए थे कि इसमें से मैच कर जाएगा। दो दो explanation आता है आपको पेपर फाइव में सिक्सटीन मार्क्स का। तो ये आठ नौ को कवर अप कर लेते हो ना तो लगभग चांसेस है सेवेंटी टू एटी परसेंट कि इसमें से ही explanation आएगा, नहीं तो आपको एक तरीका समझ आ जाएगा कि कैसे explanation लिखना है अगर आप ये आठ नौ प्रिपेयर कर लेते हो। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम Tradition Individual Talent से explanation सॉल्व किए हुए हैं। सजेशन में हम तीन इंपॉर्टेंट explanation बताए हुए थे Tradition Individual Talent से। उसमें जो सबसे पहला है वो इस तरीके से स्टार्ट है, the difference between present and past. तो इस तरीके से अगर लाइन आ जाएगा आपके एग्जाम में तो आप समझ जाना है कि वो Tradition Individual Talent से लिया गया है। तो इसमें सबसे पहले आप रेफरेंस वाला सेक्शन डालोगे, रेफरेंस में लिखोगे this lines have been taken from T S Eliot's essay Tradition Individual Talents के इन लाइंस को, इन पंक्तियों को टी एस इलियट के एसे Tradition Individual Talent से ली गई है। This essay was first publish in the Egoist. इस एसे को जो है पहली बार द इगोइस्ट में पब्लिश करवाया गया था। And later in Eliot first book, और बाद में इलियट का जो पहला बुक है बुक ऑफ क्रिटिसिज्म, जिसका कि नाम द सेक्रेड वुड है, उसमें पब्लिश करवाया गया। ठीक है, ये वाला जो पॉइंट है ना आप याद रखिएगा कि द इगोइस्ट में पहली बार Tradition Individual Talent को पब्लिश करवाया गया, क्योंकि ये बार बार ना ऑब्जेक्टिव में भी पेपर फाइव के पूछता है। इन दिस एसे, इस एसे में Eliot discusses his concept of tradition. Eliot जो है अपने कॉन्सेप्ट ऑफ Tradition को डिस्कस करते हैं and his poetic theory of impersonality, और पोइटिक थ्योरी जो है दिए हुए इम्पर्सनैलिटी की, तो उसको भी डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो ये रेफरेंस वाला सेक्शन हो गया। ये रेफरेंस वाला सेक्शन सबके लिए सेम रहने वाला है, जो भी Tradition Individual Talent से हम डिस्कस करेंगे आगे दो और, तो उन सबके लिए रेफरेंस वाला सेक्शन सेम रहने वाला है। अब नेक्स्ट कॉन्टेक्स्ट वाला सेक्शन है। कॉन्टेक्स्ट में है Eliot through above mention lines के ऊपर मेंशन किए गए लाइंस के जरिए इलियट जो है आर्ग्यूज दैट, तर्क देते हैं कि the past and the present are both important aspects of tradition, कि Tradition का मीन्स परंपरा का ना पास्ट और प्रेजेंट दोनों बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण पहलू होता है। He feels that, it means Eliot ऐसा अनुभव करते हैं कि writing poetry should not be about imitating poets of the past ways of writing, कि पोइट्री लिखने का मतलब ये नहीं है कि हम पास्ट के पोएट, जो पुराने पोएट हैं उनके राइटिंग को हम लोग इमिटेट कर लें, उनके राइटिंग का हम लोग नकल कर लें। Instead poet should understand the consciousness of द पास्ट, इसके बदले क्या करना चाहिए, जो पोएट है ना उनको ना पास्ट की कॉन्शियसनेस को समझना चाहिए। कॉन्शियसनेस इट मीन्स हो जाता है चेतना, फीलिंग्स या अवेयरनेस हम लोग बोल सकते हैं, उसको समझना चाहिए। And develop that consciousness in their own work, और उसी कॉन्शियसनेस को, उसी फीलिंग्स को और उसी जागरूकता को ना अपने वर्क्स में डेवलप करने की, विकसित करने की कोशिश करनी चाहिए। तो ये कॉन्टेक्स्ट वाला सेक्शन हो गया। अब explanation में है, अकॉर्डिंग टू इलियट, इलियट के अनुसार poetry should not be about imitating the writers of past. Poetry ये नहीं है कि हम पोएट्री में पास्ट के राइटर्स को इमिटेट कर ले, मतलब पोएम लिखते टाइम जो पुराने भूतकाल के राइटर हैं उनका नकल कर ले। Nor should it be completely creating work that is completely original and separated from the poetry of past. लेकिन ये भी नहीं है कि हम बिल्कुल ओरिजिनल वर्क क्रिएट करें और बिल्कुल पास्ट से उसका कोई रिलेशन ही ना रखने दें। ना तो हमको पास्ट को पोएट्री लिखते समय पूरी तरह फॉलो करना है, ना ही पास्ट से बिल्कुल अलग रखना है, ऐसा इलियट कह रहे हैं। Instead poetry should build on the tradition of past writers, की पास्ट राइटर्स का जो ट्रेडिशन है, एक जो परंपरा है ना, उसको फॉलो करना चाहिए पोएट्री लिखते time. And expands on their ideas with new ones, और उनके आइडियाज को हम लोग बोल सकते हैं, उनके विचारों को ना अपने नए वर्क्स में शामिल करना चाहिए, पास्ट के राइटर्स के विचारों को। दस अकॉर्डिंग टू इलियट, इस प्रकार इलियट के अनुसार poet must understand the literary tradition of the past, की पोएट को ना पास्ट के लिटरेरी ट्रेडिशन को, पास्ट की परंपरा को, साहित्यिक परंपरा को अवश्य समझना चाहिए। This will allow them to understand the consciousness of the past, और इससे क्या होगा कि ये उनको अलाउ करेगा, आज्ञा देगा कि वो लोग पास्ट के कंसियसनेस को, फीलिंग्स को समझ पाए। But also develop this consciousness in their own career, साथ ही साथ अपने खुद के करियर में, अपने खुद के जीवन में ना इस कंसियसनेस को डेवलप कर पाए, इट मीन्स विकसित कर पाए। Eliot feels that literary criticism should focus on the poem itself instead of the poet. It means Eliot ऐसा अनुभव करते हैं कि साहित्यिक आलोचना को ना कवि के बजाय कविता पर ध्यान देना चाहिए। Since poet do not write in isolation but as a part of a tradition, क्योंकि जो पोएट होते हैं ना, जो कवि होते हैं ना, वो आइसोलेशन इट मीन्स अकेले में नहीं लिखते, बल्कि एक ट्रेडिशन के पार्ट के रूप में, इट मीन्स एक परंपरा के हिस्से के रूप में लिखते हैं। तो ये फर्स्ट वाला explanation खत्म हो गया जो कि ट्रेडिशन individual talent से आया था। ये दूसरा explanation भी ट्रेडिशन individual talent का है जो कि शुरू है इस तरीके से, the emotion of art is impersonal. तो इस तरीके से लाइन आ जाए तो आप समझ जाना कि ये भी ट्रेडिशन individual talent का है। तो आपको इसके लिए भी रेफरेंस वाला सेक्शन सेम रखना है, पहले वाले की तरह ही बिल्कुल कॉपी कर देना है रेफरेंस वाला सेक्शन। उसके बाद कॉन्टेक्स्ट में लिखना है, सबका कॉन्टेक्स्ट और explanation जो है वो अलग अलग होगा। कॉन्टेक्स्ट वाले सेक्शन में है थ्रू एबव मेंशन लाइंस के ऊपर मेंशन किए गए लाइंस के जरिए T S Eliot portrayed his views on the art. T S Eliot जो है अपना व्यू, इट मींस दृष्टिकोण पोर्ट्रे करते, चित्रित करते हैं कि उनका आर्ट को लेके क्या दृष्टिकोण है। अकॉर्डिंग टू इलियट, इलियट के अनुसार आर्ट मस्ट बी इम्पर्सनल, की आर्ट जो होता है ना उसको इम्पर्सनल होना चाहिए, इट मींस न्यूट्रल होना चाहिए, अनबायस्ड होना चाहिए। Because art emotion is different from personal emotion of the poem, क्योंकि जो आर्ट इमोशन होता है ना वो बिल्कुल अलग होता है पोएम के पर्सनल इमोशन से।
The emotion of the poetry is impersonal, और जिस इमोशन का यूज किया जाना चाहिए पोइट्री में, कविता में, उसको भी इम्पर्सनल होना चाहिए। इट मीन्स हम लोग बोल सकते हैं न्यूट्रल, अनबायस्ड होना चाहिए। And the poet can not reach this impersonality, और पोइट जो है इस इम्पर्सनैलिटी तक तब तक नहीं पहुँच सकते without surrendering himself wholly to the work to be done, कि जो भी वर्क वो कर रहे हो, जो भी पोएट्री तैयार कर रहे हो, तो जब तक पोएट जो है खुद को उसमें पूरी तरह से सरेंडर ना कर दे, पूरी तरह से समर्पित ना कर देना, तब तक पोएट उस इम्पर्सनैलिटी को नहीं प्राप्त कर सकते, उन अनबायसनेस को, उस न्यूट्रल फॉर्म को नहीं प्राप्त कर सकते। तो ये कॉन्टेक्स्ट वाला सेक्शन हो गया। अब explanation में है थ्रू दिस कोटेड लाइंस के ऊपर कोटेड लाइंस के जरिए Eliot tells us about his theory of the impersonality of poetry की इलियट जो थ्योरी दिए हुए हैं इम्पर्सनैलिटी ऑफ पोएट्री का, उसके बारे में बात करते हैं। Impression and experience which are important for the poetry, कि जो इंप्रेशन इट मीन्स जो विचार या फिर जो एक्सपीरियंस इट मीन्स जो अनुभव पोएट्री के लिए इंपॉर्टेंट है, and those which are important in his poetry may play a very negligible role in his life and personality, कि मतलब जो इंप्रेशन और एक्सपीरियंस पोएट्री के लिए इंपॉर्टेंट है ना, हो सकता है कि उसका लाइफ में ना very negligible, very negligible it means हो जाता है बहुत नगण्य रोल हो उस इंप्रेशन का, उस एक्सपीरियंस का पर्सनल लाइफ में कोई काम ही ना हो, रियलिटी में लाइफ में कोई काम ही ना हो। The poet must suppress his personal feeling, इस वजह से जो पोएट है ना उसको अपना पर्सनल फीलिंग सप्रेस करना चाहिए, दबाना चाहिए। The artist must constantly surrender himself, और एक आर्टिस्ट को खुद को हमेशा समर्पित करना चाहिए, सरेंडर करना चाहिए to something greater than himself, कि एक आर्टिस्ट को हमेशा उस चीज को खुद को समर्पित करना चाहिए जो कि उससे ग्रेट हो, महान हो। His emotion and passion must be depersonalise, कि एक आर्टिस्ट का जो इमोशन होता है और जो पैशन होता है ना वो डिपर्सनलाइज होना चाहिए। इट मीन्स पर्सनल फीलिंग्स से पे आधारित नहीं होना चाहिए एक आर्टिस्ट के वर्क को। He must be as impersonal, फिर से वो उसको इम्पर्सनल होना चाहिए, इट मीन्स अनबायस्ड होना चाहिए, न्यूट्रल होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव एज ए साइंटिस्ट और ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव का अर्थ भी हो जाता है जो कि इन्फ्लुएंस ना हो पर्सनल फीलिंग्स से, तो एक साइंटिस्ट की तरह ऑब्जेक्टिव और इम्पर्सनल होना चाहिए एक आर्टिस्ट को भी। The personality of the poet, और पोएट की जो पर्सनैलिटी होती है इज नॉट इम्पोर्टेंट, वो बिल्कुल महत्वपूर्ण नहीं होती है, उसका महत्व नहीं होता है। The important thing is his sense of tradition, जो महत्वपूर्ण चीज होती है वो होती है उसकी sense of tradition, it means उसकी परंपरागत समझ, and the matter of fact, it means उसकी तथ्य पर परखता, इट मीन्स हम लोग बोल सकते हैं किस तरीके से चीजों को, फैक्ट्स को समझता है ना, वो चीज इंपॉर्टेंट होता है, और किस तरीके से ट्रेडिशन को समझता है। पोएट का जो पर्सनैलिटी होता है उसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं होता है जब आर्ट क्रिएट करते वक्त, पोएट्री क्रिएट करते वक्त। तो ये यहाँ पे सेकेंड वाला explanation भी खत्म हो गया। अब थर्ड वाला explanation देखते हैं जो कि शुरू होगा no poet no artist और एनी आर्ट करके, तो आप समझ जाना कि ये लाइन भी जो है Tradition Individual Talent से ली गई है, तो इसमें भी सेम रेफरेंस वाला सेक्शन बिल्कुल पहले explanation की तरह ही होगा। अब कॉन्टेक्स्ट में है थ्रू दिस लाइंस की, इन लाइंस के जरिए इलियट सेज that, इलियट कहते हैं कि the work of any artist can only be fully understood, कि किसी भी आर्टिस्ट के वर्क को पूरी तरह से तभी समझा जा सकता है एंड अप्रिशिएट किया जाता है in relation to the work of other artist who came before them, कि जब उनसे पहले जो आर्टिस्ट आए, उनसे पहले जो वर्क आया ना, तो उसके रिलेशन में, इट मीन्स उससे कंपैरिजन करके, पहले के वर्क से, पहले की पोइट्री से कंपैरिजन करके, तभी हम लोग ना किसी आर्टिस्ट के वर्क को अच्छे से समझ सकते हैं और उसको अप्रिशिएट करते हैं, जब उसका हम लोग पास्ट के साथ रिलेशन देखें, पास्ट के साथ कंपैरिजन करें। A poet's work can not be seen as something entirely new. एक पोएट के वर्क को, इट मीन्स एक कवि जो वर्क तैयार करता है ना, उसको बिल्कुल एक नए वर्क की तरह नहीं देखा जा सकता एंड ओरिजिनल वर्क की तरह, but rather as a part of larger tradition of poetry, बल्कि उसको एक Tradition of poetry, it means हम लोग बोल सकते हैं क्या कि एक पोइट्री की कविता की जो परंपरा है ना, उसके पार्ट के रूप में, उसके हिस्से के रूप में देखा जा सकता है। अब नेक्स्ट explanation वाला सेक्शन आ जाएगा। Explanation में है Eliot uses the analogy of a chemical reaction. यहाँ पे इलियट जो है एक एनालॉजी, इट मीन्स एक केमिकल रिएक्शन का यूज करते हैं कंपैरिजन के लिए, टू एक्सप्लेन दिस आइडिया, इस विचार को एक्सप्लेन करने के लिए, समझाने के लिए। ही सेज दैट, वो कहते हैं कि the mind of the poet is like a shred of platinum, कि एक पोएट का जो माइंड होता है ना, श्रेड इट मीन्स एक प्लेटिनम के टुकड़े की तरह होता है, डेट इज एक्टेड ओपन, जो कि एक्ट करता है, प्रतिक्रिया करता है, by the dead poets, dead poets के साथ मिलकर, इट मीन्स पास्ट के पोएट्स के साथ मिलकर। द पोएट्स ऑन एक्सपीरियंसेस, और पोएट का जो खुद का एक्सपीरियंस होता है एंड इमोशन होता है, आर द एसिड, वो एसिड होता है, एसिड इट मीन्स हम लोग बोल सकते हैं अम्ल होता है, and the dead poets are alkali, alkali it means dead poets जो होते हैं वो क्षार होते हैं। When this two elements combine, और जब ये दो एलिमेंट्स इट मीन्स एसिड और अल्कलाई इट मीन्स क्षार मिलते हैं, they create a new substance, तो ये दोनों मिलकर एक नया सब्सटेंस, नया तत्व क्रिएट करते हैं, which is the poet's poem, जो कि पोएट्स की पोएम होती है, इट मीन्स पोएट की कविता होती है। इलियट्स आर्ग्यूमेंट इज दैट, यहाँ पे इलियट तर्क देते हैं कि the poet's individuality is not diminished by this process, कि इस प्रक्रिया से ना पोइट्स का जो है, कवियों का इंडिविजुअलिटी जो है वो कम नहीं होता, खत्म नहीं होता। इनफैक्ट वास्तव में इट इज इनहेंस्ड, बल्कि पोइट की जो इंडिविजुअलिटी है, खुद की पर्सनैलिटी है या खुद का वैल्यू जो है ना वो और भी ज्यादा बढ़ जाता है, इनहेंस्ड हो जाता है। The poet's own experiences and emotion, की पोइट का खुद का एक्सपीरियंस इट मीन्स अनुभव और इमोशन जो है, इट मीन्स भावनाएं जो है, are what give the poem its unique flavour, कि पोएट्स के खुद के इमोशंस की वजह से, एक्सपीरियंस की वजह से पोएम को ना उसका यूनिक फ्लेवर मिलता है। ही आर्ग्यूज दैट, आगे इलियट जो है तर्क देते हैं कि all artist are influenced by the work that came before them, कि जितने भी आर्टिस्ट होते हैं ना वो सारे इन्फ्लुएंस्ड होते हैं, प्रभावित होते हैं उनके वर्क से जो कि उनसे पहले आ रखा है। And this influence is essential, और ये जो प्रभाव है ये एसेंशियल है, इट मीन्स आवश्यक है, ज़रूरी है टू देयर क्रिएटिविटी, उनकी क्रिएटिविटी के लिए, इट मीन्स रचनात्मकता के लिए। तो यहाँ पे जो तीन था Tradition Individual Talent से explanation वो खत्म हो गया। नेक्स्ट जो है फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म का explanation आ जाएगा। फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म से हम दो इंपॉर्टेंट लाइन बताए हुए थे, तो उसमें सबसे पहले है the critical activity finds its highest, इस तरीके से ये लाइन शुरू है, आप समझ जाना, इस तरीके का लाइन आ जाए तो वो द फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म से लिया गया है। शुरू करते हैं सबसे पहले रेफरेंस वाला सेक्शन। रेफरेंस में लिखना है this lines have been taken from T S Eliot famous essay the function of criticism, कि ये जो पंक्तियां ली गई है टी एस इलियट के famous essay the function of criticism से ली गई है। It was published in 1923 in selected essay, इसको जो पहली बार पब्लिश करवाया गया 1923 में सेलेक्टेड एसे में पब्लिश करवाया गया। It was response to Mudie, और ये जो वर्क है ना वो रिस्पॉन्स थी, प्रक्रिया थी मुडी को। मुडी एक ऑथर हैं, इट मीन्स इनका पूरा नाम जॉन मिलिंगटन मुडी है शायद। तो ये जो है ना वर्क एक प्रतिक्रिया के रूप में लिखी गई मुडी को, who challenge the ideas of Eliot, जो कि इलियट के आइडियाज को, इलियट के विचारों को चैलेंज किए, चुनौती दिए। Presented in his previous essay Tradition Individual Talent, जो कि प्रेजेंट था उनके प्रीवियस पहले के एसे Tradition Individual Talent में। In his work Romanticism and Tradition, मतलब जॉन मिलिंगटन मुडी जो है ना वो अपने वर्क रोमांटिसिज्म एंड Tradition में ना इलियट का जो वर्क था Tradition Individual Talent उसमें प्रेजेंटेड आइडियाज को ना चैलेंज किए। तो अब जो टी एस इलियट है वो कैसे चुप रहते हैं, वो भी उनको जवाब के फलस्वरूप जो है ऐसे लिखे, वो ऐसे का नाम था द फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म, मतलब द फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म के जरिए T S Eliot John Millington Mudie को प्रतिक्रिया दिए हुए, इट मीन्स रिस्पॉन्स दिए हुए हैं। तो ये रेफरेंस वाला सेक्शन हो गया। रेफरेंस वाला सेक्शन आपको सारे द फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म के explanation के लिए सेम रखना है। तो अब नेक्स्ट है कॉन्टेक्स्ट वाला सेक्शन। कॉन्टेक्स्ट में है Eliot through above mention lines के ऊपर मेंशन किए गए लाइंस के जरिए जो इलियट है comments on the term critical and creativity. Eliot जो है कमेंट करते हैं, टिप्पणी देते हैं क्रिटिकल एंड क्रिएटिविटी टर्म पे। ही एक्सप्लेन्स दैट, वो एक्सप्लेन करते हैं, व्याख्या करते हैं कि criticism of one's own work, कि कोई इंसान जब खुद के वर्क का क्रिटिसिज्म करता है, आलोचना करता है, इज द मोस्ट वाइटल, वो सबसे महत्वपूर्ण होता है, एंड हाईएस्ट और सर्वोच्च kind of criticism, it mean सबसे बड़ा आलोचनात्मकता तब होती है, आलोचना तब होती है जब कोई खुद से अपने वर्क का क्रिटिसिज्म कर रहा हो। Eliot call such criticism workshop criticism, और इलियट जो है ऐसे क्रिटिसिज्म को वर्कशॉप क्रिटिसिज्म कहते हैं। तो ये याद रखिएगा कि जब भी कोई ऑथर खुद के वर्क को क्रिटिसाइज कर रहा हो, खुद के वर्क का क्रिटिसिज्म कर रहा हो, तो उसको वर्कशॉप क्रिटिसिज्म के नाम से जाना जाता है। हो सकता है आपके ऑब्जेक्टिव में पूछ दे ये चीज़, तो ध्यान रखना ये चीज़। अब नेक्स्ट explanation वाला सेक्शन आता है।
इलियट आर्ग्यूज दैट, इलियट तर्क देते हैं कि creation and criticism can not be combined into one, कि क्रिएशन और क्रिटिसिज्म को, रचनात्मकता और आलोचना को एक साथ कंबाइन नहीं किया जा सकता, मिश्रित नहीं किया जा सकता। The critical activity finds its completion, की एक क्रिटिकल एक्टिविटी को पूर्णता मिलती है when it is fused with creation, जब इसको फ्यूज इट मीन्स मिलाया जाता है क्रिएशन के साथ, रचना के साथ, and the labour of the artist, और आर्टिस्ट के लेबर के साथ, आर्टिस्ट के श्रम के साथ। Eliot goes to extent of saying, अब आगे जो है इलियट यहाँ तक कह देते हैं कि that some creative writers have superior critical faculty, की कुछ जो क्रिएटिव राइटर्स होते हैं ना, रचनात्मक लेखक जो होते हैं, उनके पास सुपीरियर मीन्स हम लोग बोल सकते हैं और भी ज्यादा बेहतर आलोचनात्मक क्षमता होती है। The greatest artist is an unconscious artist, जो ग्रेटेस्ट आर्टिस्ट होता है, महान आर्टिस्ट होता है ना, वो एक अनकॉन्शियस आर्टिस्ट होता है। ही मॉक्स क्रिटिक्स, वो जो है मॉक्स इट मीन्स आलोचना करते हैं, या फिर हम लोग बोल सकते हैं मजाक बनाते हैं आलोचकों का। Who do not consider the critical labour of the artist, जो कि किसी भी आर्टिस्ट के क्रिटिकल लेबर इट मीन्स आलोचनात्मक श्रम पर विचार नहीं करते हैं। It would be erroneous to separate both critical and creativity activities, कि ये त्रुटिपूर्ण होगा, गलत होगा अगर हम लोग सेपरेट या अलग कर देते हैं क्रिटिकल और क्रिएटिव एक्टिविटीज को। Critical writing however can not be creative, कि क्रिटिकल राइटिंग जो होती है वो क्रिएटिव नहीं हो सकती। There can not be creative criticism, रचनात्मक आलोचना नहीं हो सकती। Creative criticism is neither criticism nor creation, कि क्रिएटिव क्रिटिसिज्म जो होती है ना तो वो क्रिटिसिज्म ही होती है ना ही क्रिएशन ही होती है। बिकॉज क्योंकि there is a difference between the process of creation and criticism, क्योंकि जो प्रोसेस होता है, जो प्रक्रिया होता है क्रिटिसिज्म का और क्रिएशन का, उन दोनों, उन दोनों में डिफरेंस होता है। इस वजह से जो है क्रिएटिव क्रिटिसिज्म वो ना तो क्रिटिसिज्म होता है ना ही क्रिएशन होता है। तो यहाँ पे पहला वाला explanation खत्म हो गया फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म का। जो सेकेंड explanation है वो probably ended the larger part of the labour, इस तरीके से शुरू होगा। आप समझ जाना कि ये लाइन भी जो है द फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म से ली गई है। सबसे पहले रेफरेंस वाला सेक्शन, रेफरेंस वाला सेक्शन जो है आपको पहले वाले explanation की तरह ही करना है। पहले वाला इट मीन्स जो हम लोग अभी फर्स्ट सॉल्व किए ना, ये यहाँ से जो सॉल्व किए थे फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म का पहला रेफरेंस वाला सेक्शन, तो उससे बिल्कुल सेम रखना है ये वाला, ठीक है। उसके बाद कॉन्टेक्स्ट वाला सेक्शन अलग आएगा, तो कॉन्टेक्स्ट वाला सेक्शन हम लोग पढ़ते हैं। थ्रू अबव मेंशन लाइन के ऊपर मेंशन किए गए लाइंस के जरिए Eliot is specially talking about the process of writing poetry. Eliot जो है बात करते हैं पोइट्री राइटिंग के प्रोसेस के बारे में, प्रक्रिया के बारे में। हाउएवर हालांकि his words can be applied to any creative endeavour, कि उनके वर्ड्स को हम किसी भी क्रिएटिव इंडेवर इट मीन्स रचनात्मक प्रयास पर अप्लाई कर सकते हैं, including writing fiction, non fiction और इवन म्यूजिक और आर्ट। मतलब नॉन फिक्शन लिख रहा है कोई या फिर फिक्शन लिख रहा है, म्यूजिक का वर्क लिख रहा है या फिर कोई आर्ट का काम कर रहा है ना, तो उसमें भी हम इलियट के इस वर्ड को अप्लाइड कर सकते हैं। Any time we create something, कि जब भी हम कुछ क्रिएट करते हैं new, we are essentially taking element from the past, के हम लोग कंफर्म आवश्यक रूप से जो है पास्ट एलिमेंट लेते हैं, and recombining them in a new way, और उनको रिकम्बाइन करते हैं, मिश्रित करते हैं एक नए तरीके से। This process requires a great deal of critical thought, और इस प्रक्रिया में जो है बहुत अधिक आलोचनात्मक विचार की आवश्यकता होती है, and it is often difficult, और ये प्रक्रिया जो है काफी डिफिकल्ट, मुश्किल होती है, एंड टाइम टेकन प्रोसेस होता है, काफी समय भी लगता है। But it is also essential to the creation of something truly original and worthwhile. लेकिन ये जो है ज़रूरी भी है ये प्रक्रिया कि हम पास से कुछ ना कुछ एलिमेंट लें ताकि हम लोग एक अच्छा original work, worthwhile it means कोई बहुमूल्य वर्क क्रिएट कर पाएँ। अब explanation वाला सेक्शन आ जाएगा। Explanation में है this lines are about the process of an author composing their work. ये लाइन जो है उस प्रक्रिया के बारे में है, उस प्रोसेस के बारे में है जब कोई ऑथर अपना वर्क क्रिएट कर रहा होता है। When a author is starting a new project, ये जब भी कोई ऑथर न्यू प्रोजेक्ट स्टार्ट करता है, they often have a lot of different ideas about what they want to write. तो ऑथर के पास क्या होता है ना, बहुत सारा आइडियाज होता है, अलग अलग तरह का आइडियाज होता है कि उसको जिस बारे में लिखना है ना उससे related. They need to sift through this ideas. अब ऑथर क्या करता है, सारे आइडियाज से गुजरता है, सारे आइडियाज के बारे में सोचता है, विचारता है, and decide which ones are most promising, और सबसे अंतिम में तय करता है जो सबसे अच्छा उसको आइडियाज लगता है, विचार लगता है, प्रॉमिसिंग इट मीन सबसे ज़्यादा आशाजनक, भरोसा जिस आइडियाज पे विचार पे कर सके तो उसको डिसाइड करता है। Once an author has chosen a few ideas, उसके बाद जब कुछ आइडियाज को, कुछ विचारों को चूज कर लेता है author, they need to find ways to combine them in a way that is both original and effective. तो उसके बाद वो, वो तरीका ढूंढता है कि किस तरीके से इन सारे आइडियाज़ को, इन सारे विचारों को ना मिश्रित किया जाए ताकि वो ओरिजिनल भी लगे और इफेक्टिव इट मीन्स प्रभावशाली भी लगे। The critical labour that an author engages in when composing their work, कि अपने वर्क को कंपोज करते टाइम, लिखते टाइम जिस क्रिटिकल लेबर में इंगेज होता है, जो इट मीन्स हम लोग बोल सकते हैं आलोचनात्मक श्रम कर रहा होता है author, is essential to the creation, वो आवश्यक होता है क्रिएशन के लिए, इट मीन्स रचना के लिए, of true great piece of literature, मतलब लिटरेचर का ट्रू इट मीन्स अच्छा ग्रेट पीस, एक अच्छा वर्क तैयार करने के लिए ना वो लेबर इंपॉर्टेंट है। It is a process that requires creativity, और ये एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें क्रिएटिविटी की आवश्यकता होती है, रचनात्मकता की आवश्यकता होती है, इंटेलिजेंस इट मीन्स बुद्धिमत्ता की आवश्यकता होती है, डेडिकेशन इट मीन्स समर्पण की भी आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे जो है दोनों explanation the function of criticism का खत्म हो गया। टोटल हम पांच explanation डिस्कस कर चुके हैं। अब आगे हम चार और डिस्कस करेंगे, जिसमें से एक स्टडी ऑफ पोएट्री का होगा, एक प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स का होगा और दो प्रीफेस टू शेक्सपियर का होगा। ठीक है, अगर आपको ऐसा लगे कि आप ये नौ explanation रेडी नहीं कर सकते हो तो आप ये चार पांच बुक का एक एक explanation रेडी करना, और एग्जाम में अगर आपको थोड़ा सा भी ध्यान रहे कि किस बुक से ये लाइन लिया गया है, मतलब एटलीस्ट वो लाइन ध्यान में रखना कि किस किस बुक से लिया गया है, तो अगर वो लाइन ध्यान में रहे ना तो जो आप याद करके आए हो ना उसी को लिख देना। मतलब छोड़ने से बेटर है कि आप एक एक याद करके जाना और उसी को लिख देना अगर आपसे ये नौ नहीं प्रिपेयर हो रहा है। बट अगर नौ प्रिपेयर करके जाते हो तो ज़्यादा अच्छा होगा ना, कि मतलब टू द पॉइंट लिखोगे तो अच्छा मार्क्स मिलेगा। अगर आपको इस वाले नोट्स का explanation का Pdf चाहिए तो आप लोग को पता होगा कि एक मई से हम सारे टॉपिक का Pdf जो है पेड कर दिए हैं, तो explanation के Pdf के लिए आपको थर्टी रुपीज़ पेड करना होगा। और अगर आपको पार्ट थर्ड का जितना भी हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए हुए हैं ट्वेंटी वन से ट्वेंटी फोर वाले सेशन के लिए, उन सारे का Pdf चाहिए ना तो उसका भी क्या प्राइस होगा वो आपको हम बता देंगे। तो उसके लिए पेड Pdf के लिए आप हमको टेलीग्राम पे या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक और इंस्टाग्राम का लिंक दोनों आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आगे हम लोग अब डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट जो explanation है वो स्टडी ऑफ पोइट्री से है। तो इसमें हम दो आप लोग को बताए हुए हैं। अगर we should conceive of poetry worthy इस तरीके से लाइन शुरू हो तो आप समझ जाना द स्टडी ऑफ पोइट्री से लाइन लिया गया है। एक और है the future of poetry is immense, तो इस तरीके से भी लाइन शुरू हो तो आप समझ जाना वो द स्टडी ऑफ पोइट्री से लिया गया है। हम मेनली जो है इस वाले explanation को डिस्कस किए हुए हैं इस वाले वीडियो में, ठीक है। हम फर्स्ट वाले explanation को नहीं डिस्कस किए हुए हैं। अगर फर्स्ट वाला भी explanation आता है तो लगभग आप यही लिख सकते हो। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले रेफरेंस वाला सेक्शन है। रेफरेंस में है this lines have been taken from study of poetry, इन पंक्तियों को लिया गया है द स्टडी ऑफ पोइट्री से, रिटन बाय मैथ्यू अर्नोल्ड, जिनको कि लिखा गया है मैथ्यू अर्नोल्ड के द्वारा। A poet and critic of the Victorian age, जो कि पोएट इट मीन्स कवि थे और क्रिटिक इट मीन्स आलोचक थे विक्टोरियन एज के। इन दिस एसे, इस एसे में अर्नोल्ड आर्ग्यूज दैट, अर्नोल्ड जो है तर्क देते हैं कि poetry is essential to human life, कि पोइट्री जो है वो आवश्यक है ह्यूमन लाइफ के लिए, मनुष्य के जीवन के लिए, बिकॉज क्योंकि it can help us to understand our self, क्योंकि पोइट्री जो हम लोग की मदद करता है खुद को समझने में, and to find meaning in life, और लाइफ में मीनिंग ढूंढने में, अर्थ ढूंढने में भी पोइट्री हमारी मदद करता है। अब कॉन्टेक्स्ट वाला सेक्शन आ जाएगा। कॉन्टेक्स्ट में है थ्रू एबव मेंशन लाइन, ऊपर मेंशन किए गए लाइंस के जरिए Arnold talks about future world. Arnold जो है फ्यूचर वर्ल्ड के बारे में बात कर रहे हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है ना द फ्यूचर ऑफ पोइट्री, इस वजह से हम बोले हुए हैं कि फ्यूचर वर्ल्ड के बारे में बात हो रही है ऊपर मेंशन किए गए लाइन के जरिए। In which poetry can offer us a sense of shared humanity, जिसमें कि पोइट्री जो है हम लोग को ऑफर इट मीन्स हम लोग बोल सकते हैं याद दिलाती है शेयर्ड ह्यूमैनिटी की, इट मीन्स साझा मानवता की भावना की, and a reminder of beauty and value of life, साथ ही साथ रिमाइंडर है, इट मीन्स याद दिलाती है लाइफ की ब्यूटी की, लाइफ की सुंदरता की, और वैल्यू इट मीन्स लाइफ के मूल्यों को याद दिलाती है, ठीक है। तो यहाँ से ये क्लियर हो गया कि जो कविता है वो हम लोग को मानवता की भावना, जीवन की सुंदरता और मूल्यों के बारे में याद दिलाती है। It can help us to see the world in new ways. Poetry जो हम लोग की मदद करती है इस वर्ल्ड को, इस दुनिया को नए तरीके से देखने में। And to find meaning in our experience, साथ ही अपने अनुभवों में मीनिंग ढूँढने में भी, अर्थ ढूँढने में भी पोइट्री जो है हम लोग की मदद करती है। तो ये कॉन्टेक्स्ट वाला सेक्शन हो गया। अब नेक्स्ट हम लोग explanation डिस्कस करेंगे। Explanation में है this lines come at the end of the essay, कि ये जो पंक्तियाँ हैं ना एसे के अंत में आती है। When Arnold is summarising his main point, जब अर्नोल्ड जो है सिर्फ मेन पॉइंट्स के बारे में समराइज इट मीन सारांश दे रहे थे, डिस्कस कर रहे थे। ही आर्ग्यूज दैट, वह तर्क देते हैं कि poetry has a high destiny to help us find a surer and surer stay in life, कि कविता का उद्देश्य जो है हमें जीवन में एक निश्चित और अधिक स्थिर स्थिति प्रदान करने में मदद करना है। ही बिलीव्स दैट, वो ऐसा मानते हैं कि poetry can provide us with a sense of stability, कि पोइट्री जो है हम लोग को sense of stability, it means एक होता है ना स्थिरता की भावना, वो प्रदान करती है, एंड ए पर्पस, और साथ ही साथ उद्देश्य प्रदान करती है इन ए वर्ल्ड, इस वर्ल्ड में, that is often chaotic and uncertain. मतलब ये जो वर्ल्ड जो कि क्योटिक इट मीन्स अराजक है, अनसर्टेन इट मीन्स अनिश्चित है, उस वर्ल्ड में जो कविता है हम लोग को sense of stability it means स्थिरता और पर्पस इट मीन्स उद्देश्य प्रदान करती है। Poetry can help us to understand our self, poetry जो है हम लोग की मदद करती है खुद को समझने में, and the world around us, और हम लोग के चारों ओर जो वर्ल्ड है उसको समझने में भी। It can help us to find meaning in life, life में मीनिंग ढूँढने में, अर्थ ढूँढने में पोइट्री हमारी मदद करती है। Through poetry we expresses our deepest thought, कि पोइट्री के जरिए हम लोग अपने डीपेस्ट इट मीन्स गहरे से गहरे थॉट को, विचारों को प्रकट करते हैं, एंड फीलिंग्स को भी। Poetry can help us to see the world in a new way, poetry हमारी मदद करती है इस दुनिया को एक नए तरीके से देखने में। It also gives us inspiration and hope, poetry जो है हम लोग को इंस्पिरेशन इट मीन्स प्रेरणा और होप इट मीन्स आशा भी देती है। So poetry is a powerful art form, इस वजह से जो पोइट्री है वो एक पावरफुल, एक शक्तिशाली कला का एक रूप है। That can touch our heart and mind, जो कि हम लोग के हार्ट को, माइंड को, दोनों को टच करती है। In ways that no other art form can, और उस तरीके से टच करती है जिस तरीके से कोई दूसरा जो कला का रूप है ना वो हमारे माइंड और हार्ट को टच नहीं कर पाता है, जिस तरह से पोइट्री करती है। तो यहाँ पे ये हो गया द स्टडी ऑफ पोइट्री का explanation. नेक्स्ट जो है प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड से हम एक explanation बताए हुए हैं, वो डिस्कस करेंगे, जो कि शुरू है इस तरीके से, poetry is first and last of all knowledge. तो आप समझ जाना कि ये जो लाइन है प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड से लिया गया है। इसका रेफरेंस वाला सेक्शन सबसे पहले है, this lines have been taken from William Wordsworth essay, ये जो पंक्तियाँ हैं विलियम वर्ड्सवर्थ के essay the preface to lyrical ballad से ली गई है। It was first published in 1798, इसको पहली बार 1798 में पब्लिश करवाया गया with the collaboration of S T Coleridge, S T Coleridge के कोलैबोरेशन के साथ, इसमें सहयोग के साथ एस टी कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ दोनों मिल के पब्लिश किए प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स को। तो याद रखिएगा पेपर 5 के एग्जाम में बार बार the preface to lyrical ballads से रिलेटेड भी क्वेश्चन आता है।
अब कॉन्टेक्स्ट वाला सेक्शन है, कॉन्टेक्स्ट में है थ्रू एबव मेंशन लाइन, ऊपर मेंशन किए गए लाइंस के जरिए Wordsworth expresses his opinion about the function of poet and subject matter of poetry. के ऊपर मेंशन किए गए लाइंस के जरिए वर्ड्सवर्थ जो है एक्सप्रेस करते हैं, अपने राय को एक्सप्रेस करते हैं कि function of poet, it means कवि का कार्य और कविता का विषय को लेके उनका क्या राय है उस चीज को एक्सप्रेस किए हुए हैं। He rejects the classical concept in his attitude towards poetry and poets. It means उन्होंने कविता और कवियों के प्रति अपने दृष्टिकोण में जो क्लासिकल कॉन्सेप्ट है, इट मीन्स शास्त्रीय अवधारणा है ना, उसको अस्वीकार किया है, उसको रिजेक्ट कर दिया है। वर्ड्सवर्थ से, वर्ड्सवर्थ जो है यहाँ पे कहते हैं poetry can achieve the finest level of art, की पोइट्री जो है आर्ट का, इट मीन्स कला का फाइनेस्ट लेवल, इट मीन्स सर्वोत्तम स्तर, सबसे ऊंचा जो स्तर होता है ना, वो प्राप्त कर सकती है by being simple and straightforward. Simple रह के और स्ट्रेट फॉरवर्ड मीन्स सीधा तरीके से रह के जो पोइट्री है वो कला का सर्वोत्तम फॉर्म, इट मीन्स सर्वोच्च रूप प्राप्त कर सकती है। अब नेक्स्ट explanation वाला सेक्शन आ जाएगा। explanation में है थ्रू दिस लाइंस, इन लाइंस के जरिए Wordsworth establish a relationship between man and nature in his poetry. Wordsworth जो है एक रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करने की कोशिश करते हैं, एक संबंध बनाने की कोशिश करते हैं अपने पोइट्री में मनुष्य और नेचर के बीच, ठीक है। देयरफॉर ही अपाइंस, इस वजह से वो विचार करते हैं that poetry is the image of man and nature, की पोइट्री जो है एक इमेज है, एक चित्र है मैन और नेचर का, मनुष्य और प्रकृति का। It is an acknowledgement of the beauty of the universe, ये एक्नॉलेजमेंट है, इट मीन्स स्वीकृति है ब्रह्मांड की सुंदरता का। पोइट्री जो है, पोइट्री टू वर्ड्सवर्थ, पोइट्री जो है कविता वर्ड्सवर्थ के लिए इज ए पावरफुल मीडिया, एक पावरफुल, एक शक्तिशाली साधन है of supplying knowledge and pleasure to mankind. It means मनुष्यों को नॉलेज सप्लाई करने का, नॉलेज देने का और प्लेजर इट मीन्स खुशी आनंद देने का ना सबसे पावरफुल साधन जो है वर्ड्सवर्थ पोइट्री को मानते हैं। ही कंसिडर्स दैट, वो ऐसा मानते हैं कि man and nature are essentially adapted to each other, कि मनुष्य और जो नेचर होता है, इट मीन्स मनुष्य और प्रकृति जो होता है ना, वो एक दूसरे के अडेप्टेड इट मीन्स अनुकूल होते हैं। Therefore man has emotional, philosophical and moral and spiritual connection to nature. इस वजह से जो मनुष्य है उसका इमोशनल, फिलोसॉफिकल, मॉरल और स्पिरिचुअल कनेक्शन होता है नेचर के साथ। The poet's business is to describe human life in its very form. Poets का जो काम होता है, बिजनेस इट मीन्स व्यापार होता है, ह्यूमन लाइफ इट मीन्स मानव के जीवन के वेरी फॉर्म, इट मीन्स वास्तविक फॉर्म को डिस्क्राइब करना, वास्तविक लाइफ दिखाना मनुष्य का। And to establish a relationship between man and universe, साथ ही साथ मैन और यूनिवर्स, इट मीन्स मनुष्य और यूनिवर्स, इट मीन्स हो जाता है पूरे ब्रह्मांड के बीच जो संबंध है ना, उसको भी स्टेब्लिश करने का, उसको भी स्थापित करने का, ये पोइट्स का काम होता है। सो वर्ड्सवर्थ सेज दैट, इसलिए जो है वर्ड्सवर्थ कहते हैं कि poetry is the first and last of all knowledge, की कविता जो है, पोइट्री जो है वो सभी ज्ञानों का प्रथम और अंतिम है। It is an immortal as the heart of man, और जो कविता है वो इमॉर्टल है, इट मीन्स अमर है, man of heart, it means मनुष्य के हार्ट के समान, दिल के समान, ठीक है। तो ये explanation वाला सेक्शन खत्म हो गया। नेक्स्ट जो है प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड से दो explanation होगा, उसके बाद explanation वाला सेक्शन पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। टोटल नौ explanation हम डिस्कस कर लेंगे तब तक। तो सबसे पहला explanation जो प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड से है वो इस तरीके से शुरू है, nothing can please many and please long. तो आप समझ जाना कि ये जो लाइन है प्रीफेस टू शेक्सपियर से ली गई है। सबसे पहले रेफरेंस वाला सेक्शन आएगा। रेफरेंस में है this lines have been taken from Samuel Johnson famous critical essay. ये जो पंक्तियां हैं सैमुअल जॉनसन के famous critical essay preface to Shakespeare से ली गई है। This essay deals with Jonson judgement. ये जो एसे है जॉनसन के जजमेंट मीन्स निर्णय या फिर धारणा से संबंधित of Shakespeare as a dramatist, मतलब एज ए ड्रामाटिस्ट जॉनसन जो है किस तरीके से जज करते हैं शेक्सपियर को, उस धारणा से ये एसे मेनली संबंधित है। He highlight several qualities and defect in Shakespeare plays. इस एसे में जो है जॉनसन ढेर सारी क्वालिटीज इट मीन्स गुणों को बताते हैं, डिफेक्ट इट मीन्स कमियों को बताते हैं शेक्सपियर के प्लेज की, शेक्सपियर के नाटकों की। It was first published in 1765 और इस एसे को it means preface to Shakespeare को पहली बार 1765 में पब्लिश करवाया गया था। तो ये रेफरेंस वाला सेक्शन हो गया जो कि आपको दूसरे वाले explanation के लिए भी सेम ही रखना है। कॉन्टेक्स्ट वाला सेक्शन आएगा। कॉन्टेक्स्ट में है जॉनसन बिलीव्स दैट, जॉनसन ऐसा मानते हैं कि only thing that are universal, कि वो चीज़ें जो कि यूनिवर्सल होती है, सार्वभौमिक होती है, कैन रेजोनेट विथ रीडर्स, वो रेजोनेट इट मीन्स हो जाता है संबंधित होती है रीडर्स से, and be accepted and loved by the public, और इसको एक्सेप्ट किया जाता है, स्वीकार किया जाता है और मतलब लव्ड इट मीन्स पसंद किया जाता है पब्लिक्स के द्वारा। इट मीन्स यूनिवर्सल चीज़ों को जो है रीडर्स पब्लिक ज़्यादा पसंद करते हैं। Things that are too personal, और वैसी चीज़ें जो कि बहुत ज़्यादा पर्सनल होती है, व्यक्तिगत होती है, can only satisfy the need and interest of a small group of people, वो सिर्फ छोटे समूह के लोगों के इंटरेस्ट को सेटिस्फाई कर सकती है। And is not representative enough to survive in the future, और ना ही ये इतनी ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव होती है कि वो फ्यूचर में सर्वाइव कर सके। जब भी कोई चीज़ पर्सनल होती है तो वो बहुत टाइम तक सर्वाइव नहीं कर सकती, ना ही बहुत ज़्यादा लोगों के लिए हेल्पफुल होती है, मतलब बहुत ज़्यादा लोगों के द्वारा इसको स्वीकार किया जाता है। देयरफॉर इसलिए जॉनसन एडवोकेट्स दैट, जॉनसन यहाँ पे एडवोकेट इट मीन्स ऐसा मानते हैं कि poet should grasp the whole, कि पोएट्स जो होते हैं, जो कवि होते हैं ना, उनको समग्रता को समझना चाहिए, and give priority to universality, और यूनिवर्सैलिटी को प्रायोरिटी देना चाहिए। इट मीन्स सार्वभौमिकता को प्राथमिकता देना चाहिए, सार्वभौमिकता को इंपॉर्टेंस देना चाहिए। इट मीन्स बहुत ज़्यादा पर्सनल नहीं होना चाहिए पोएट्स को। अब नेक्स्ट explanation वाला सेक्शन है। Explanation वाले सेक्शन में है थ्रू एबव मेंशन लाइंस, ऊपर मेंशन किए गए लाइंस के जरिए जॉनसन सेज दैट, जॉनसन कहते हैं कि Shakespeare had the ability to provide a just representation of general nature, कि शेक्सपियर के अंदर वो एबिलिटी है, वो योग्यता है कि वो जस्ट इट मीन्स वास्तविक और एक सच्चा रिप्रेजेंटेशन प्रस्तुत कर सकते हैं, प्रोवाइड इट मीन्स हम लोग को प्रदान कर सकते हैं जनरल नेचर का।
बाय नेचर, और यहाँ पे जो नेचर वर्ड यूज किया गया है उससे Jonson means the observation of reality. Jonson का अर्थ है रियलिटी को ऑब्जर्व करना। इट मीन्स शेक्सपियर जो है ना अपने वर्क्स में अच्छे तरीके से रियलिटी को दिखाते हैं, रियलिटी का निरीक्षण करते हैं, वास्तविकता को दिखाते हैं। अकॉर्डिंग टू जॉनसन, जॉनसन के अनुसार art should be exact representation and imitation of general nature. की जो आर्ट होता है, जो कला होता है ना, उसको एग्जैक्ट इट मीन्स बिल्कुल सही तरीके से रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए या इमिटेशन इट मीन्स नकल होना चाहिए जनरल नेचर का। एज प्लेटो सेज, जैसा कि प्लेटो भी कहते हैं, that art is imitation of nature, की आर्ट जो है, जो कला है ना, वो इमिटेशन है, नकल है नेचर का, प्रकृति का। Also dealing with the theme of universality, Jonson seems to believe in modern thoughts. It means हो जाता है यूनिवर्सैलिटी के थीम, इट मीन्स सार्वभौमिकता के विषय पर बात करते हुए भी जो है जॉनसन आधुनिक विचारों में विश्वास करते हैं। That truth has to be universal, उनका मानना है जॉनसन का कि जो ट्रुथ होता है, जो सच्चाई होता है ना, उसको सार्वभौमिक होना चाहिए, एक्सेप्टेड बाय ऑल, उसको सभी के द्वारा स्वीकार किया जाना चाहिए, एंड कॉमन फॉर ऑल, और ये सभी के लिए एक समान होना चाहिए। Here Jonson presents the idea of universality. यहाँ पे जो जॉनसन है आइडिया इट मीन्स यूनिवर्सैलिटी के विचार के बारे में, सार्वभौमिकता के बारे में मेनली बात किए हुए, मेनली सार्वभौमिकता को डिस्कस किए हुए हैं, ठीक है, ऊपर वाले कोटेशन में। नेक्स्ट जो explanation है वो भी प्रीफेस टू शेक्सपियर से लिया गया है, जो किस तरीके से शुरू है, in the writing of other poets. तो ये भी explanation आए तो आप समझ जाना कि ये प्रीफेस टू शेक्सपियर से लिया गया है। सबसे पहले रेफरेंस वाला सेक्शन जो कि पहले वाले explanation की तरह ही होगा, क्योंकि दोनों सेम ही है, यही रेफरेंस वाला सेक्शन आपको यहाँ भी लिखना है। अब कॉन्टेक्स्ट वाला सेक्शन आ जाता है। इन दिस लाइंस, इन लाइंस में Jonson praises William Shakespeare character. Jonson जो है विलियम शेक्सपियर के कैरेक्टर की इट मीन्स चरित्रों की तारीफ करते हैं। ही एलाबरेट्स, वो एलाबरेट इट मीन्स विस्तार से बताते हैं Jonson Shakespeare character as, Shakespeare के कैरेक्टर को डिफाइन करते हैं। Shakespeare has no heroes, his scenes are occupied by man. मतलब इस तरीके से जॉनसन कमेंट करते हैं शेक्सपियर के कैरेक्टर्स पे, शेक्सपियर के प्लेस पे, कि शेक्सपियर जो अपने प्ले में ना हीरो का यूज नहीं करते, बल्कि अपने दृश्यों में वो occupied by man it mean साधारण मनुष्य का यूज करते हैं, कि मतलब साधारण लोगों को हीरो के रूप में दिखाए हुए होते हैं Shakespeare. It means Shakespeare's characters are of general kind and are not restricted by custom and convention of any society. की जो शेक्सपियर का कैरेक्टर होता है, इट मीन शेक्सपियर अपने प्लेस में जिन कैरेक्टर का यूज करते हैं ना, वो जनरल काइंड के, इट मीन साधारण प्रकार के होते हैं, एंड आर नॉट रेस्ट्रिक्टेड, ना ही वो रेस्ट्रिक्टेड होते हैं, इट मीन्स ना ही उन पर किसी तरीका प्रतिबंध लगाया जाता है। By custom and convention of any society, मतलब किसी भी समाज का, सोसाइटी का जो कन्वेंशन इट मीन्स परंपरा होता है, कस्टम इट मीन्स जो रीति रिवाज होता है ना, तो कैरेक्टर्स के जरिए ना उसको फॉलो नहीं किया जाता है शेक्सपियर के प्ले में। तो ये कंटेक्स्ट वाला सेक्शन हो गया। अब नेक्स्ट explanation वाला सेक्शन आएगा, उसके बाद खत्म हो जाएगा हम लोग का ये वीडियो।
Through this lines, इन लाइंस के जरिए जॉनसन अप्रिशिएट शेक्सपियर, जॉनसन जो है शेक्सपियर की तारीफ करते हैं, दैट की ही इट मीन शेक्सपियर जो है reflect the truth of his time of society. Shakespeare जो है अपने प्लेस के जरिए जो है ट्रूथ इट मीन सच्चाई दिखाते हैं अपने टाइम के समाज का। अकॉर्डिंग टू जॉनसन, जॉनसन के अनुसार a poet that construct a mirror in form of art, की एक पोएट जो है अपने आर्ट के रूप में अगर मिरर क्रिएट करता है, इट मीन्स प्रतिबिंबित करता है, to reflect the social condition, social condition को रिफ्लेक्ट करने के लिए, इट मीन्स सामाजिक स्थिति को दिखाने के लिए, ऑफ दैट टाइम अपने समय का। इट मीन्स अगर कोई ऑथर जो है या पोएट जो है अपने टाइम का सामाजिक कंडीशन दिखाता है अपने आर्ट के through, a poet of superior status, तो वैसा पोएट जो है सुपीरियर स्टेटस का होता है, मतलब काफी बेहतर पोएट के रूप में उसको दिखाया गया है जो कि सोसाइटी की कंडीशन को दिखाता है अपने आर्ट के जरिए। The other point he makes in favour of Shakespeare, और दूसरा पॉइंट जो है वो शेक्सपियर के फेवर में, पक्ष में कहते हैं, is that his characters are not super heroes, कि शेक्सपियर का जो कैरेक्टर होता है ना वो सुपर हीरोज नहीं होता है कि उसके पास एक्स्ट्रा पावर, शक्ति, ये नहीं दिखाया जाता है कि अद्भुत सा पावर, भगवान के समान पावर है और कभी हारेगा ही नहीं। तो शेक्सपियर जो है ऐसा कैरेक्टर्स का यूज नहीं करते हैं, सुपर हीरोज का यूज नहीं करते हैं अपने प्लेज में, बट कॉमन मैन, बल्कि साधारण मनुष्य का करते हैं। And Shakespeare write in common language and events, और शेक्सपियर जो है कॉमन लैंग्वेज इट मीन्स सामान्य भाषा में लिखते हैं और सामान्य इवेंट्स इट मीन्स घटनाओं को दिखाते हैं, इट मीन्स जो डेली लाइफ से रिलेटेड हो ना वैसे घटनाओं को दिखाते हैं शेक्सपियर अपने प्लेस में। Are in Jonson opinion better artist than other, और यही जॉनसन के अनुसार जो है शेक्सपियर को बेटर आर्टिस्ट बनाता है, बेटर कलाकार बनाता है, एक अच्छा कलाकार बनाता है दूसरों के मुकाबले। तो यहाँ पे explanation वाला सेक्शन खत्म हो गया और टोटल हम नौ explanation डिस्कस कर चुके हैं। आपको Pdf चाहिए तो उसके लिए आप हमको टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक और इंस्टाग्राम का लिंक दोनों आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चैनल के अबाउट वाले सेक्शन में मिल जाएगा। और वीडियो अगर आप लोग के लिए हेल्पफुल होती है तो आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।